नमस्कार दोस्तों, next9life देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कांग्रेस पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी की। जी हाँ, जिस तरह से हम सभी जानते हैं कि देश आज 75वां स्वतंत्रता दिवस मना रहा है और आज का दिन बहुत ही ज्यादा खास है, क्योंकि अब तक जितने भी स्वतंत्रता दिवस देश ने देखे हैं, ऐसा पहली बार हुआ है कि आज हर घर में तिरंगा फहराया जा रहा है। जी हाँ, हम सभी जानते हैं कि किस तरह से मुहिम छेड़ी गई है हर घर तिरंगा, और इसके चलते आज देखा जा रहा है कि देश के हर घर के बाहर तिरंगा, देश का वो तिरंगा फहरता हुआ नजर आ रहा है। वाकई में आज हर देशवासी के लिए ये बहुत ही फक्र की बात है। आज हर साल की तरह देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी दिल्ली के लाल किला पर तिरंगा फहराया, झंडारोहण किया। इसके साथ उन्होंने संबोधन भी किया, देश को इस स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं दी और साथ ही अपने संबोधन में बताया कि किस तरह से हमारे देश के उन वीरों ने, उन स्वतंत्रता सेनानियों ने अपना बलिदान देकर, अपने जीवन के बलिदान देकर देश को आजादी दिलाई। 75 साल हो चुके हैं देश को आजाद हुए और आखिरकार क्या कुछ बदलाव हुआ। लेकिन इस बीच कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने एक बार फिर से केंद्र सरकार और साथ ही PM modi पर निशाना साधा। बता दें कि जहां एक ओर उन्होंने आजादी के अमृत महोत्सव की बधाई दी देशवासियों को, इसी के साथ pm modi पर निशाना साधती हुई नजर आई सोनिया गांधी। उन्होंने स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान को तुच्छ करने का आरोप लगाया केंद्र सरकार पर। कहा, जिस तरह से लगातार जब से बीजेपी केंद्र सरकार में आई है, सत्ता में आई है, बेरोजगारी, महंगाई, तमाम चीजें लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। आम आदमी की जेब पर जो असर पड़ रहा है उसके लिए साफ तौर पर केंद्र सरकार को आरोपी बताया। इसी के साथ उन्होंने बताया कि किस तरह से खाने पीने की चीजों से लेकर पेट्रोल के दामों में जो बढ़ोतरी हुई है, महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है और युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा, तो कहीं ना कहीं इसके चलते जिस तरह से जो युवा हैं वो कहीं ना कहीं इस वक्त होप खोते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके लिए साफ तौर पर सोनिया गांधी ने केंद्र सरकार पर निशाना साधा। तो कहीं ना कहीं सवाल ये उठ रहा है कि जहां एक ओर देश आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, तो वहीं यहाँ पर पार्टियां अभी भी निशानेबाजी करने से बाज नहीं आ रही है। जिस तरह से एक और pm modi ने कांग्रेस सरकार पर हमला बोला, तो अब इस पर sonia gandhi ने पलटवार करते हुए केंद्र सरकार पर ठीकरा फोड़ दिया बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी का। अब सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार क्यों आज के इस खास दिन पर भी पार्टियां और नेता आरोप प्रत्यारोप करने से बाज नहीं आ रहे हैं? क्यों आखिरकार आज के इस खास दिन पर भी सियासी रोटियां सेकी जा रही हैं? आपकी इस पर क्या कुछ राय है? कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। ऐसे ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life। नमस्कार।